नमस्कार, मैं RaghvendraPal एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं। आज बारी है क्लास ट्वेल्थ की सप्लीमेंट्री बुक विस्टाज के chapter third journey to the end of the earth की। इसमें हम पृथ्वी के अंतिम छोर को घूम के आएंगे। किसकी मदद से? इसकी जो राइटर हैं तिसानी दोषी, उनकी मदद से। वो खुद घूमने गई तो उन्होंने बताया, जो कुछ भी बताया किताब में लिखा हुआ है, हम भी समझते हैं अंटार्कटिका के बारे में। एंड ऑफ the earth यानी कि पृथ्वी का अंतिम छोर, और कौन सा है? अंटार्कटिका। तो अंटार्कटिका जिस पे इंसान रहता ही नहीं है, उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। बर्फ़ ही बर्फ, अगर आप जाओगे ना तो बर्फ़ ही बर्फ़ नज़र आएगी वहाँ पे। तो थोड़ा इंटरेस्टिंग तो है। चलिए शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको नोट्स चाहिए, फुल नोट्स चाहिए, आप जाइए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्लिक कीजिए लिंक पे और ख़रीद लीजिए। फुल नोट्स अवेलेबल है मेरे, है ना, सब कुछ है उसमें। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो मैं बुक ले लेता हूँ और बुक का नाम है journey to the end of the earth, यानी कि अंटार्कटिका पे घूमने जाएंगी। कौन जाएंगी? तिसानी दोषी जाएंगी। क्या कह रही हैं? Early this year I found myself aboard a Russian research vessel. मैं इस साल के शुरुआत में आ, एक रशियन रिसर्च, देखिए बहुत सारी रिसर्च एजेंसी होती हैं जो ये करती रहती हैं, मतलब अंटार्कटिका की रिसर्च करती हैं, एशिया अगर कॉन्टिनेंट है तो उसकी रिसर्च करती हैं, अर्थ की रिसर्च करती हैं। बहुत सारी एजेंसी होती हैं जो कहीं ना कहीं इस क्लाइमेट का, जियोग्राफी का, बहुत सारी चीज़ों का रिसर्च करते रहते हैं। तो एक रसिया की रिसर्च एजेंसी जिसका नाम है the academic सोलास्की, इस इससे ही जुड़ी, किसी ना किसी से जुड़ना पड़ेगा ना, तो ये जुड़ी, इंडियन है उससे जुड़ी, मतलब उस क्रू में शामिल थी जो लोग अंटार्कटिका पे घूमने जा रहे थे। Heading towards the coldest, driest, windiest continent in the world. में हम लोग कहाँ पे जा रहे थे? एक ऐसे कॉन्टिनेंट पे, एक ऐसे महाद्वीप पे जो कोल्डेस्ट है, ड्राइएस्ट है, विंडेस्ट है, यानी कि ठंडा है, ड्राई है और विंड यानी कि हवा चलती रहती है। बड़ा बहुत अलग है। नाम है Antarctica. My journey began thirteen zero nine degrees north of the equator in Madras. ये कहाँ की है? मद्रास की। अब मद्रास में जो आपका टेम्परेचर है वो थर्टीन नॉर्मल है, तो मेरी जो जर्नी हुई, जो यात्रा शुरू हुई, वो थर्टीन डिग्री से हुई, यानी तेरह डिग्री पे मेरा टेम्परेचर था, वहाँ से शुरुआत की। And involve crossing nine time zones, six check points. जब मैं अंटार्कटिका पहुंची, उससे जब मैं पहुंची तो उस दौरान देखो, सबसे पहले कार से जाएंगी, एयर एयरपोर्ट पे पहुंचेंगी, एयरपोर्ट से रसिया पहुंचेंगी हवाई जहाज़ की मदद से, रसिया में इनका जो शिप है जिसका नाम एकेडमिक सोलेस्की है, उसकी मदद से ये लोग अंटार्कटिका की तरफ जाएंगे। तो आप सबको पता ही होगा कि टाइम जोन होते हैं डिफरेंट। तो इन्होंने ये बोल रहे हैं कि मैंने नाइन टाइम जोन्स कवर किए, मतलब जब मैं वहाँ जा रही थी यात्रा कर, करते हुए तो नाइन तो टाइम जोन्स देखे हमने अलग अलग, सिक्स चेक पॉइंट्स मिले, थ्री बॉडीज ऑफ वाटर यानी तीन समुद्र मिले, मिलेंगे ही। अब जाओगे अब इतनी दूर तो मिलेंगे मिलेंगे। और बड़ा बोलना आसान है, बट आप जब क्रॉस करोगे, वाह what a feeling, एक अलग ही फीलिंग रहेगी। And at least as many ecosphere, और वातावरण तो इतने अलग अलग मिले, कहीं ठंड, कहीं गर्म, कहीं बारिश, कहीं शुष्क मौसम, कहीं ड्राई मौसम, अलग अलग मौसम, यानी कि इकोस्फीयर, इकोस्फीयर मतलब अलग अलग वातावरण मेरे को मिले। तो interesting. By the time I actually set foot on the Antarctica continent, I had been traveling over hundred hours. सौ घंटे लग गए मुझे, लेकिन आखिर मैंने मेरा पैर अंटार्कटिका पर रख ही दिया। Combination of a car, aeroplane and a ship. मैं कार से भी पहुंची, मैंने आपको अभी बताया ही था, शिप से भी गई, और उसके बाद हम लोग आ, मतलब एरोप्लेन से गए पहले, उसके बाद शिप से इन्होंने अंटार्कटिका पे विजिट किया। जैसे ही पहला पैर रखा अंटार्कटिका पे, so my first emotion of facing Antarctica is expansive white landscape. मैंने पैर रखा, चारों तरफ सफ़ेद सफ़ेद सफ़ेद, बर्फ ही बर्फ, बर्फ ही बर्फ। एक ऐसी जगह पे पहुंच जाना जहाँ पे सिर्फ बर्फ ही बर्फ है, कोई इंसान नज़र ही नहीं आ रहा है, मतलब एक अलग सी फीलिंग है ना, बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रही है, एकदम अजीब फील हुआ। And uninterrupted blue horizon was relief. और मैं देख रही कि मेरे को आसमान, ब्लू जो आसमान था, नीला आसमान, अनइंटरप्टेड। क्यों? क्योंकि पृथ्वी तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग है पृथ्वी पर, तो तो इंटरप्ट हो जाता है, किले बने हुए हैं, बिल्डिंग बनी हुई है, तो उससे क्या है इंटरप्ट यानी कि वो लंबे दूर तक दिखाई नहीं देता है। लेकिन वहाँ पे तो कोई बना ही नहीं है, बहुत दूरी तक ओरिजन यानी ब्लू ओरिजन यानी कि नीला आसमान दिखाई दे रहा। उसके बाद followed up with an immediate and profound wonder, बहुत सारे चमत्कार देखने को मिल रहे। वंडर एट इट्स इमेंसिटी, इसकी तीव्रता को देख के मैं आश्चर्यचकित हो गई। It's isolation, इसके अकेलेपन को देख के मैं आश्चर्यचकित हो गई। But mainly at how there could be ever have been a time when India and Antarctica were part of the same land mass. और सबसे ज़्यादा आश्चर्यचकित तो मैं जब हो गई जब मुझे पता चला कि कभी भारत भी इस कॉन्टिनेंट का यानी कि इस महाद्वीप का हिस्सा था। My God, Bharat उधर जाके मतलब कैसे पहुंच गया, क्वेश्चन उठ रहा है कि नहीं? तो हम जानते हैं इसकी हिस्ट्री के बारे में।
हिस्ट्री में आपको बताता हूँ, छह सौ पचास मिलियन साल पहले, छह सौ पचास मिलियन साल पहले जब इंसान का नामो निशान नहीं था, है ना, छह सौ पचास मिलियन साल पहले अंटार्कटिका अंटार्कटिका जैसा नहीं था। अंटार्कटिका पे आज अगर आप जाओगे ना तो बर्फ ही बर्फ नजर आएगी, ऐसा पहले नहीं था। पहले बढ़िया वन हुआ करते थे, बड़े बड़े जंगल हुआ करते थे, मौसम साफ रहता था, गर्म मौसम रहता था। जहां आज आप जाओगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ कोल्ड मौसम दिखाई देगा, लेकिन वहाँ पे ऐसा मौसम रहता था, बड़े बड़े वन हैं, जंगल हैं, हर तरह के पशु पाए जाते हैं, जानवर पाए जाते हैं, लेकिन इंसानों का कोई नामो निशान नहीं था। कब की बात हो रही है? छह सौ पचास साल पहले की, है ना। छह सौ पचास साल पहले जो एरिया था उसको बोला जाता था गोंडवाना कॉन्टिनेंट, है ना, पूरा एक एरिया। लेकिन आप सबको पता है कि पृथ्वी का फॉर्मेशन होना समय समय पर तय है, यानी कि टाइम टू टाइम अर्थ जो है वो फॉर्मेशन अपने आप को फॉर्म करेगी। तो एकदम एक फॉर्मेशन हुआ, फॉर्मेशन हुआ तो जैसे मान लीजिए एक भूकंप टाइप का आया, तो इससे ऐसे एक ज़मीन हुई। अब ज़मीन जब होगी तो कई सारे पहाड़ बनेंगे, कई सारी पहाड़ियाँ बनेंगी, है ना। तो पाँच सौ मिलियन साल पहले, पहले तो बढ़िया छह सौ पचास साल मिलियन साल पहले ऐसा चल रहा था, पाँच सौ मिलियन साल पहले ये सब फॉर्मेशन हुआ। फॉर्मेशन हुआ तो इंडिया में जैसे आप हिमालय देख रहे हो, हिमालय कैसे बना, पहाड़ कैसे बने, ऐसे थोड़ी है कि भगवान ने बनाए। फॉर्मेशन हुआ, फॉर्मेशन हुआ तो मिट्टी ऊपर की ओर आई, मिट्टी ऊपर की ओर आई तो उसने पहाड़ का रूप ले लिया, बड़े बड़े हिमालय बन गए, है ना। इंडिया खिसक के कहाँ पे आ गया? एशिया में आ गया, हिमालय बन गए, उधर डायरेक्ट पैसेज बन गया, कहाँ पे? साउथ अमेरिका और नॉर्थ, क्यों? पूरे वर्ल्ड में इसका इम्पैक्ट जाएगा, है ना। डायनासोर्स जो पहले अवेलेबल थे गायब हो गए। अच्छा हुआ गायब हो गए, बहुत बड़े थे, खा लेते पता नहीं चलता। आज वीडियो नहीं बना पाता आपके लिए, डरना मतलब अलग। हम देखे इंसान इंसान होता है, अगर डायनासोर होते तो अलग टाइप के घर बनाते हम लोग, है ना। तो डायनासोर्स थे, लेकिन धीमे धीमे जब ये फॉर्मेशन हुआ तो डायनासोर्स गायब हो गए, है ना। तो ये जो हिस्ट्री है इसका असर गया। अब नेक्स्ट हेडिंग है ह्यूमन इम्पैक्ट, मतलब ह्यूमन पर क्या इम्पैक्ट है। तो देखो ये जो तुसानी दोषी तिसानी दोषी जो हैं वो जिस रिसर्च एजेंसी के साथ मिलके काम कर रही हैं, इस एजेंसी के जो हेड हैं वो कनाडा के हैं और जेफ ग्रीन इनका नाम है। इनका मेन टारगेट ही यही है कि इंसानों को क्या किया जाए, इसकी ह्यूमन इम्पैक्ट के बारे में बताया जाए कि ह्यूमन पर इसका क्या असर पड़ेगा अगर हम अभी सचेत नहीं हुए तो। तो कनाडा के जो जेफ ग्रीन हैं ये क्या कर रहे हैं, बच्चों को ले जा रहे हैं। पहले ये बड़ों को ले जाते थे, अब हाई स्कूल के बच्चों को ले जा रहे हैं, कहाँ पे ले जा रहे हैं? अंटार्कटिका पे ले जा रहे हैं। क्यों? अभी जो गई हैं तिसानी दोषी, ये भी किसके साथ गई हैं? बच्चों के साथ गई हैं। पहले बड़ों को ले जाते थे, लेकिन बड़ों के साथ क्या होता है, जैसे सत्तर साल के किसी बुढ़े व्यक्ति को ले गए, वो देखे आया अंटार्कटिका पे ऐसा है, अब वो क्या करेगा, पॉलिसी मेकर तो है नहीं है, आगे कोई नेता तो बनेगा नहीं, क्योंकि सत्तर साल का ऑलरेडी हो चुका है, तो वो तो आया और पचहत्तर साल में मर गया, कुछ नहीं कर पाया। तो जो कनाडा के जॉफ ग्रीन है, इनको लगा कि हाई स्कूल के बच्चों को ले चलते हैं, वो सीखेंगे, समझेंगे और उसको आगे चल के अगर वो अधिकारी बनेंगे, नेता बनेंगे तो उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो उन सबको ले गए, उन्हीं के साथ तिसानी दोषी गई थी इस बार। तो वहाँ पे जाके समझ में आ रहा है कि ह्यूमन इम्पैक्ट, मतलब मनुष्य का कितना असर पड़ रहा है। जैसे आपने देखा होगा कि बादल में, मतलब कि हमारी पृथ्वी के ऊपर एक ओजोन लेयर बनी हुई है, उस ओजोन लेयर में छेद हो गया है, किसकी वजह से? इंसानों की वजह से। अब ओजोन लेयर में छेद हो गया तो किरणें कहाँ आ रही हैं? सन की सीधी किरणें कहाँ गिर रही हैं? पृथ्वी पर, उधर भी गिर रही हैं अंटार्कटिका पर, है ना। तो उसका क्या हो रहा है, जैसे अंटार्कटिका की अगर हम पर्सनली बात करें तो अंटार्कटिका में जैसे समुद्र है, तो समुद्र में छोटे छोटे पेड़ पाए जाते हैं हल्के हल्के से, वो ग्रीन कलर के होते हैं और उसमें हवा चाहिए, और वो सारे जो छोटे छोटे पेड़ रहते हैं वो कौन खाता है? समुद्र के जलीय जो प्राणी होते हैं वो खाते हैं, है ना। तो वो खाते हैं, लेकिन क्या हुआ, छेद हो गया, सूर्य की डायरेक्ट किरणें पड़ रही हैं, डायरेक्ट किरणें पड़ रही हैं, तो वो उसको खराब कर रही हैं पेड़ों को, राइट। फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया आपको अच्छी तरह से पता ही होगा, उसको भी बड़ा इफेक्ट पड़ रहा है। तो जैसे ही वो छोटे छोटे पेड़ खत्म हुए तो जो जलीय प्राणी है वो खा नहीं पा रहे हैं, यानी कि साइकिल गड़बड़ हो रही है पूरी। इधर इंसानों के ऊपर सूर्य की किरणें डायरेक्ट पड़ रही हैं तो स्थिति गंभीर हो रही है, राइट। तो कहीं ना कहीं ह्यूमन पर इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट जा रहा है। समझ में आ गया कि नहीं अंटार्कटिका के बारे में? और आपको ये भी समझ में आ गया कि क्लाइमेट चेंज का मतलब क्लाइमेट चेंज का असर क्या हो रहा है, फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया पर इसका असर पड़ रहा है, है ना। कहीं ना कहीं ओजोन लेयर में छेद हो गया है, ह्यूमन पर बहुत ज़्यादा असर है। लास्ट पॉइंट इसमें ये बताया जा रहा है कि ह्यूमन इम्पैक्ट तो ठीक है, उसके अलावा मेरा एक्सपीरियंस क्या रहा। ये जो तिसानी दोषी हैं वो अपने एक्सपीरियंस के बारे में बता रही हैं। तो ये कह रही हैं, my Antarctica experience was full of such epiphanies, but the best occurred just short of Antarctica Circle at sixty-five point five five degree south. वैसे तो मेरे लिए ये पूरा अनुभव बहुत ही शानदार अनुभव है, लेकिन एक जगह पैंसठ डिग्री हमारा टेम्परेचर था, वहाँ एक अलग ही मुझे अनुभव प्राप्त हुआ। The Shokalskiy had managed to wedge herself into a thick white stretch of ice between the peninsula and Tadpole, Tadpole Island, which was preventing us from going any further.
जब हम पानी में अपने शिप के साथ जा रहे थे तो एक छोटे छोटे आइसलैंड जहाँ पे बर्फ़ ही बर्फ़ जमी थी वहाँ पे हम फंस गए, वहाँ से आगे जाना संभव नहीं था। तो हमारे group captain, the captain decided we were going to turn around and head back north. Captain ने डिसाइड किया कि हम मुड़ेंगे और वापस जाएंगे। बट बिफोर we did, अगर हमें मतलब ये करने से पहले, क्योंकि वापस जाना थोड़ा टफ तो था, we were all instructed to climb down the gangplank and walk on the ocean. लेकिन हमें बोला गया कि हम उतरना पड़ेगा वहाँ पे, तब मुड़ पाएगा पूरा। तो हम लोगों को उतरना पड़ा। So there were we were all fifty two of us, हम बावन लोग थे वहाँ पर। Kitted out in Gore Tex and gliers, हमने अपने चश्मे वगैरह जो, अब ड्रेस तो पहननी पड़ेगी, पानी में थोड़ी उतर जाएंगे, मरेंगे क्या, तो ड्रेस वगैरह पहनी हमने, अपने जो ग्लियर्स थे मतलब जो चश्मा थे वो लगाए। Walking on a stark whiteness that seem to spread out forever, और हम लोग उसमें उतर गए और ये एक अलग ही अनुभव था। Underneath our feet was metre thick ice pack and underneath that one eighty metres of living breathing salt water. मतलब हर तरह का एक एक्सपीरियंस है वो इन्होंने बताया है। तो इन्होंने बताया कि what a experience I had, everything does indeed connect, मतलब सब कुछ मैं कनेक्ट कर रही थी। अब मैं इसमें लिखा हुआ है कि nine to time zones, six check points, three bodies of water. मैंने कितने नाइन टाइम जोन्स क्रॉस किए, छः चेक पॉइंट्स क्रॉस किए, थ्री बॉडीज ऑफ वाटर यानी तीन समुद्र पार किए, एंड मैनी एकोस्फीयर और बहुत सारे वातावरण मैंने पार किए। I was still wondering about the beauty of balance in play on our planet. लेकिन मैं अंटार्कटिका को देख के, उसके बैलेंस को देख के आज भी आश्चर्यचकित हूँ। How would it be if Antarctica were to become the warm place that it once used to be? अगर ये ठंडे से दोबारा गर्म हो गया तो क्या होगा? ये जितना जमा हुआ है पानी अगर बर्फ़ के रूप में गर्म हो गया तो पिघल जाएगा, पिघल जाएगा तो बाढ़ आ जाएगी, बाढ़ आ जाएगी तो इंसान का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। आगे लिखा है will we around to see it, क्या हम जिंदा रह पाएंगे इसको देखने के लिए? और would we have gone the way of dinosaurs, mammoths and woolly rhinos, या फिर हम रीनो और डायनासोर्स की तरह गायब हो जाएंगे। हुज टू से, कौन किसके बारे में कह सकता है। But after spending two weeks with a bunch of teenagers, लेकिन कुछ किशोर अपने छोटे भाई बहनों के साथ जब मैंने ये समय बिताया दो हफ्तों का, who still have the idealism to save the world, उनके पास आज भी डिटर्मिनेशन है कि इस दुनिया को बचाना है।
All I can say, मैं सिर्फ इतना कह सकती हूँ, is that a lot can happen in a million years but what a difference a day makes. जो मिलियन ईयर्स में हुआ सो हुआ, लेकिन एक दिन में जो हो सकता है वो सब कुछ हो सकता है। यानी कि हम अगर सोच लें कि हमें ज़्यादा अपने इकोस्फीयर के साथ, अपने वातावरण के साथ खिलवाड़ नहीं करना है, और इस वातावरण को, चाहे वो अंटार्कटिका हो, चाहे वो अर्थ हो, या फिर और दूसरी चीज़ें हो, चाहे वो एशिया कॉन्टिनेंट हो, सबको बचाना है, इसके साथ खिलवाड़ नहीं करना है। समझ गए कि नहीं? तो इसी के साथ हमारा चैप्टर खत्म होता है। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, thanks a lot.